Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So काफ़ी सारे कमेंट्स मुझे मिल रहे थे about revision related with cost accounting. तो Advanced Cost Accounting के बारे में जो आपको एक रिवीजन चाहिए था, बेसिकली Advanced Cost Accounting का जो सब्जेक्ट है MCOM SEM 3, उसमें आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। क्वेश्चंस uh, किस तरीके से पूछे जाते हैं यूजुअली, वो सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करने वाले हैं, तो लास्ट तक बने रहे। और अगर आपके कोई भी फ्रेंड्स MCOM का एग्ज़ाम आइडॉल से दे रहे हैं या MCOM का एग्ज़ाम रेगुलर से दे रहे हैं, बेसिकली सबके लिए ये वीडियो यूजफुल होने वाला है, because अभी तो सबका सेमेस्टर पैटर्न ही हो चुका है। अगर हम चैप्टर नंबर वन की बात करें तो अगर हम चैप्टर नंबर वन की बात करें तो चैप्टर नंबर वन है आपका प्रोसेस COSTING का, ठीक है। अभी बेसिकली ये प्रोसेस COSTING में क्वेश्चंस कैसे आते हैं वो मैं आपको बताता हूँ, और इसमें आपको फोकस क्या-क्या करना है तो उसके लिए आपको एक आइडिया आ जाएगा कि कैसे टाइप के क्वेश्चंस के ऊपर आपको फोकस जो है वो करते जाना है। अगर हम प्रोसेस COSTING की बात करें तो प्रोसेस COSTING ये चैप्टर आपके टीवाई में भी था, लेकिन MCOM में उस टाइप के क्वेश्चंस जो है वो बिल्कुल नहीं आते। MCOM में क्वेश्चंस किस टाइप के आते हैं? MCOM में क्वेश्चंस आते हैं फीफो, या फिर MCOM में क्वेश्चन आते हैं वेटेड एवरेज के। अभी ये क्या है, तो इसमें आपको तीन स्टेटमेंट बनाने हैं। वो कैसे बनाने हैं, मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है इस चैप्टर से रिलेटेड, तो वो भी आप देखिए ताकि आपको पता चलेगा एग्जैक्ट। तो इसमें कैसे होता है, इसमें हम पहले तीन स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करते हैं, वो तीन स्टेटमेंट्स में सारे कैलकुलेशंस करते हैं और उसके बाद हम प्रोसेस बनाते हैं। तो इसीलिए ये चैप्टर जो है ना प्रोसेस, इसको इक्विवेलेंट प्रोसेस कहा जाता है, या इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट यूनिट्स का एक statement, equivalent process, equivalent production, ऐसे सारी स्टेटमेंट्स जो है वो आपको प्रिपेयर करने हैं और वो स्टेटमेंट्स बनाने के बाद आपको फिर प्रोसेस अकाउंट बनाना है। तो जो टीवाई में प्रोसेस पड़ा था उसमें कैसे था, सीधा सिंपल प्रोसेस बनाना था, फिर एबनॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल गेन, ऐसे टाइप के पॉइंट आपने जो है वो बनाए थे। लेकिन यहाँ पे आपको प्रोसेस COSTING में एक अलग टाइप का प्रोसेस COSTING, इक्विवेलेंट प्रोसेस जो है वो पूछा जाता है। तो इक्विवेलेंट प्रोसेस के जो पॉइंट्स है उसमें statement of equivalent production, material, labour कितना परसेंटेज यूज होता है, ओवरहेड्स कितना परसेंटेज यूज होता है, फिर हम statement of cost per unit बनाते हैं, प्रोडक्शन बनाते हैं, फाइनली हम एक इवैल्यूएशन स्टेटमेंट बना के फिर प्रोसेस बनाते हैं। तो वो वाला पार्ट आपको पढ़ के जाना है। सबसे पहला होता है उसमें फीफो मेथड, दूसरा होता है उसमें एवरेज मेथड। अब मुझे एक कमेंट आया था कि अगर हमें क्वेश्चन पेपर में फीफो है या एवरेज है ये नहीं पता चला या ये नहीं दिया होगा तो क्या करना है, देखो उस केस में एग्जामिनर ने आपको कुछ भी चीज़ें मेंशन नहीं की है, उस केस में आप फीफो मेथड से सॉल्व करिए और नीचे आप एक नोट लिख सकते हैं कि in the absence of information in the question we have taken FIFO method as the base, क्योंकि लिए normally first in first out, out method use होता है हर कंपनीज में, तो आप फीफो मेथड से उसको सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन अगर क्वेश्चन में वेटेड एवरेज बोला है और आप फिर फीफो से सॉल्व करोगे तो फिर गलतियां हो सकती है, तो ध्यान रखना है आपको। आ, इसमें स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करने हैं और ये टाइप के क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं। ये जो इक्विवेलेंट प्रोसेस का पार्ट जो है ये पहले से सिलेबस में है, तो इसके लिए ये क्वेश्चन ध्यान से पढ़ के जाए। एक तो फीफो का क्वेश्चन, एक एवरेज का क्वेश्चन, ये दो में से एक क्वेश्चन आ जाएंगे। अब बहुत सारे पिछले पिछले चैप्टर्स है, transfer pricing, strategy, cost management, तो मैं आपको पहले सिंपल सिंपल टॉपिक्स बताता हूँ। देखो जो सिंपल टॉपिक्स है उसमें से हमारे मार्क्स जो है वो जाने नहीं चाहिए, वरना फिर क्या हो जाएगा, आपको पीछे के टॉपिक्स पे दिक्कतें आ जाएगी, पीछे के टॉपिक्स आपको कंफ्यूज करते रहेंगे और पीछे के टॉपिक्स कंफ्यूज करेंगे उसमें हम पहले के टॉपिक्स भी भूल जाएंगे। तो सबसे पहला टॉपिक आपको इक्विवेलेंट प्रोसेस जो है प्रोसेस पढ़ना है। मैंने वैरायटी आपको बता दिया, सिंपल प्रोसेस तो टीवाई में था, आपको ऑलरेडी आता है, लेकिन यूनिवर्सिटी यूजुअली इस टाइप के फोकस, प्रोसेस पे फोकस करता है कि जिसमें तीन तीन स्टेटमेंट्स बनाने हैं, इक्विवेलेंट प्रोडक्शन, कॉस्ट और तीसरा इवैल्यूएशन का स्टेटमेंट, और उसके बाद फिर प्रोसेस अकाउंट हम बनाते हैं। उसमें ध्यान से स्टेटमेंट कैसे बनाना है उसके कॉलम्स वगैरह प्रॉपरली देख के जाइए, और बुक्स में सारे सॉल्व है क्वेश्चंस। तो अभी मैं अगर क्वेश्चन सॉल्विंग के लिए लग जाऊंगा तो फिर ये वीडियो भी बहुत लेंदी हो जाएगा और आपको क्या हो जाएगा, सारे चैप्टर्स के बेसिक क्रक्स बता नहीं पाऊंगा, तो वो ध्यान रखना है। That, that is your chapter number first, process costing, equivalent part के इक्विवेलेंट प्रोडक्शन, वो वाले टाइप के आपको जो क्वेश्चंस है वो पेपर में जो है वो पढ़ के जाना है। इसमें से पेपर में क्वेश्चंस आएगा ही आएगा। वैरायटी ध्यान से रखना याद, सारी चीज़ें पढ़ के जाना, कौन सा भी लेवल आया तो हमको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए और फुल मार्क्स इस चैप्टर में आपको मिलेंगे। दूसरा जो हमारा टॉपिक है which is called as cost allocation. दूसरा टॉपिक कौन सा है? Cost allocation. इतना सिंपल टॉपिक है कि ये दो टॉपिक्स अगर आप परफेक्ट करके जाओगे और दो टॉपिक्स अगर परफेक्ट करके जाओगे और आपके अगर दोनों चैप्टर से रिलेटेड बेसिक चीज़ें क्लियर है और अगर आपने दोनों चैप्टर से रिलेटेड कुछ सिली मिस्टेक्स पेपर में नहीं किए तो आपको इसमें से फुल मार्क्स मिल जाएंगे और जिनको पास होने का डर लगता है वो लोग पास भी हो जाएंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट कॉस्ट एलोकेशन में करना क्या है, सबसे पहले कॉस्ट एलोकेशन में हमको एक स्टेटमेंट बनाना पड़ता है। That statement is called as primary distribution of overheads. ठीक है, क्या बनाना पड़ता है? प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ओवरहेड्स। और एक एमकॉम में दूसरा भी एक स्टेटमेंट है which is called as secondary distribution of overheads. Primary distribution of overheads ये एक्चुअली टी, टीवाई में भी था costing में, करते क्या हम लोग, हमारे पास डिपार्टमेंट्स होते हैं, production department, sales department, production department, service department, department होते हैं A B C D E. तो हम करते क्या है, हम बहुत ही सिंपल चीज़ करते हैं, जो भी हमारे एक्सपेंडिचर्स होंगे जिसको हम ओवरहेड्स कहते हैं, तो जो भी हमारे ओवरहेड्स होते हैं उस ओवरहेड्स को हम स्पेसिफिक बेस रेशियो से बांटते हैं। जैसे कि अगर समझो रेंट है तो रेंट हम किस में बांटेंगे, एरिया में बांटेंगे, तो एरिया का जो रेशियो रहेगा उसमें रेंट को बांट देंगे। ऐसे हमको हर एक्सपेंडिचर्स को करते जाना है। तो जब ये आप चैप्टर पढ़ने बैठोगे तो अब आपको इस चैप्टर में से पढ़ना क्या है, आपको इस चैप्टर में से पढ़ना है कि कौन सा एक्सपेंडिचर कौन से कॉस्ट के बेसिस पे एलोकेट होता है। If you read that it will be easy for you to solve all type of questions of this. और इसमें प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन का एक स्टेटमेंट बनता है और दूसरा हम सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन का भी स्टेटमेंट बनाते हैं। और सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन का जो स्टेटमेंट बनता है उसमें एक मेथड यूज होता है which is called as repeated distribution method. तो ध्यान से बुक्स में सॉल्व है सम, आप इसको एक बार देख के जाइए रिपीटेड डिस्ट्रीब्यूशन सेकेंडरी कैसे होता है, बिकॉज एमकॉम लेवल में कॉस्ट एलोकेशन की बात करें तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है। अगर मैं टीवाई लेवल की बात करता तो only primary distribution is important for you, लेकिन अभी हम एमकॉम की एग्जाम देने वाले हैं तो अगर एमकॉम की एग्जाम देंगे तो ये प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन और सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन आपको परफेक्ट करना है। और आपको ये देखना है कि जो भी ओवरहेड्स है वो ओवरहेड्स में जितने भी आपके खर्चे आते हैं, आपको बुक्स में टेबल दिया जाएगा, वरना तो क्या करना है आपको हर क्वेश्चन देखना है, उसमें समझो एक में आपको रेंट मिलता है, रिपेयर्स मिलता है, लाइटिंग मिलता है, सुपरविजन मिलता है, एम्प्लॉयज़ कंट्रीब्यूशन मिलता है, ये सारी चीज़ों के सामने उसका कॉस्ट एलोकेशन लिखना और उसको पढ़ के जाना, ताकि क्या होगा वो रिवाइज हो जाएगा आपका। तो यह हमारा सेकेंड पार्ट है कॉस्ट एलोकेशन, जिसमें आपको मैंने बता दिया क्या क्या चीज़ों के ऊपर आपको फोकस पेपर के रिलेटेड करना है। अभी जो नेक्स्ट टॉपिक आता है, नेक्स्ट टॉपिक बच्चों को बहुत ही कंफ्यूज करता है and that topic is called as ABC. ABC is what? ABC का टॉपिक मतलब that is called as activity based costing. ठीक है, चैप्टर का नाम काफी सिंपल है, activity based costing. Now question arises, इसमें पढ़े क्या? सबसे पहली चीज, ये चैप्टर बहुत इजी है, लेकिन जब ये क्वेश्चंस एक पैराग्राफ फॉर्मेट में आते हैं ना पेपर में, तो आधी चीज़ें तो हमको समझ में नहीं आती। मैं एज अ स्टूडेंट्स पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूँ, because whatever paragraph is given हमको पढ़ने के बाद समझ ही नहीं आता इसमें करूँ क्या मैं अभी। तो बहुत सिंपल है, देखो इस चैप्टर में आपको क्या क्या पढ़ना है वो मैं मेजर चीज़ बताता हूँ, बिकॉज वो अगर करके गए तो एटलीस्ट क्वेश्चन पूरा राइट भी नहीं आया तो भी जितनी चीज़ें सही करके आओगे ना उसके मार्क्स मिल जाएंगे। जैसे कि आपको इस चैप्टर में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पे फोकस पर करना है, that is called as cost driver.
ठीक है, जैसे कि अगर मैं अगर बात करूँ तो कि समझो फॉर एग्जांपल ऑर्डरिंग, ऑर्डरिंग हमारे एक एक्टिविटी है, ठीक है, ऑर्डरिंग हमारे लिए एक एक्टिविटी है, तो उसका कॉस्ट ड्राइवर क्या आएगा, उसका कॉस्ट ड्राइवर आएगा जब आप परचेस करते हो तो ऑर्डर लेते हो तो परचेस ऑर्डर उसका कॉस्ट ड्राइवर आएगा। तो आपको इसमें से कॉस्ट पूल, कॉस्ट ड्राइवर, ये सारी चीज़ें याद रखनी है। और कॉस्ट ड्राइवर से हम लोग क्या करते हैं, हम लोग रेट पर कॉस्ट ड्राइवर फाइंड करने का ट्राई करते हैं, ठीक है। ये आपको करना है। बुक्स में क्वेश्चन सॉल्व है ऑलरेडी, लेकिन मैं मेजर चीज़ बता रहा हूँ बिकॉज लास्ट मोमेंट में पढ़ने का क्या वही कंफ्यूज होता है। और एमकॉम के बच्चे कैसे नॉर्मली कहीं जॉब करते होते हैं और लास्ट लास्ट मोमेंट में पढ़ने का ट्राई करते हैं और फिर लास्ट में समझ में नहीं आता है किस पे फोकस करूँ और फिर हमको केटी लगने का चांस होता है, डर लगता है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप ध्यान से पढ़ के जाओगे तो आपको ये केटी वगैरह का जो डर है मन में वो निकल जाएगा। तो बेसिकली एबीसी जो है उसमें आपको ये कॉस्ट ड्राइवर, कॉस्ट पूल, इस बेसिस पे आपको फोकस करना है। बुक्स के अंदर जो भी बुक्स आप रेफर करने वाले हो या रेफर कर रहे हो उसके अंदर आपको देखो एक्टिविटीज़ का एक कॉलम दिया रहेगा और एक कॉस्ट ड्राइवर का कॉलम दिया रहेगा। तो वो एक्टिविटीज़ और कॉस्ट ड्राइवर का जो कॉलम है वो आप ध्यान से पढ़ के जाइए, बिकॉज वहाँ से बहुत सारे जो क्वेश्चन सॉल्व हुए हैं वो सारे के सारे क्वेश्चंस उसी related cost driver, cost pool से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो बने हैं। तो ये आपको फोकस करना है एबीसी के ऊपर, which is called as activity based costing. तो एबीसी थोड़ा सा ट्रिकी चैप्टर है। ट्रिकी इसलिए है कि सॉल्विंग करने के बाद बहुत इजी लग जाता है, सॉल्विंग करने के बाद उसके सम्स ऐसे लगते हैं अरे ये सम में तो कुछ है ही नहीं था, कितना सिंपल सम था। लेकिन प्रॉब्लम क्या होता है, जो पैराग्राफ होता है ना, पैराग्राफ, वो पैराग्राफ में ही आधी चीज़ें हमको समझ में नहीं आती है। अब हम अगला पार्ट डिस्कस करेंगे। अगर ये चैप्टर आपको है तो ठीक है, नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जैसे कि एमकॉम जो रेगुलर से कर रहा है उसको ये चैप्टर है। तो हमारा चैप्टर नंबर फोर है रेस्पॉन्सिबिलिटी COSTING, ठीक है, रेस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग। COSTING बोलने से अच्छा रेस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग, नाम में ही रेस्पॉन्सिबिलिटी है, इसका मतलब हम किसी को रेस्पॉन्सिबल मान रहे हैं। तो बहुत ही सिंपल है। इसमें कुछ सेंटर्स है, कॉस्ट सेंटर्स जिसको हम कहते हैं, investor, investment centre, revenue centre, cost centre, profit centre, ऐसे इसके सेंटर्स है, ठीक है। पहला कौन सा है इसका, कॉस्ट सेंटर, ठीक है, किसको हम लोग रेस्पॉन्सिबल मान रहे हैं। फिर दूसरा हमारा है रेवेन्यू सेंटर। ये थियरी में जितना भी डिस्कस करूंगा मेरे को पता है इसका लास्ट में कुछ यूज़ नहीं है, अभी फिलहाल यूज कुछ यूज़ नहीं है, बिकॉज थियरी तो आपको पता होना चाहिए चैप्टर का कि एग्जैक्टली वो चैप्टर क्या है। मैं मेन मुद्दे की बात करूंगा ताकि वीडियो लेंदी भी ना बने और आपको एग्जैक्टली पता चले कि क्या क्या चीज़ें इसमें से हमको पढ़नी है। तो ये रेस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग में ये चार चार जो है वो सेंटर होते हैं और ये चार सेंटर के बेसिस पे जो है आ, ये चैप्टर है कहीं ना कहीं इसका लेना देना है। अभी इस इस चैप्टर की अगर हम बात करें तो एक आपको रेशो याद रख के जाना है which is called R O I. R O I का मतलब होता है return on investment. Return on investment जो रेशो है, आ, इसका फॉर्मूला आपने अपने एस वाई वगैरह में भी पढ़ा होगा। Net profit, net profit before interest and tax divided by capital employed. क्या है formula? Net profit before interest and tax divided by capital employed multiplied by hundred. तो this will be the return on investment. तो N P B I T, net profit before net profit before interest and tax divided by capital employed multiplied by hundred is your overall formula. तो ये फॉर्मूला यूज करके आपको कैलकुलेशन करने हैं, आर ओ आई वगैरह ढूंढना है इस चैप्टर में, आर ओ आई कैलकुलेट करना है। कभी कभी आपको आर ओ आई नहीं दिया जाता है, कुछ इनकम दिया जाता है, तो उससे क्रॉस मल्टीप्लाई करके आर ओ आई के ऊपर फोकस करना है। तो आपको इस ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग में रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का पार्ट कैलकुलेशन करने को पूछा जाता है। और एक रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग में कॉस्ट भी, जैसे कि आपने मार्जिनल कॉस्टिंग में फॉर्मेट पढ़ा होगा, सेल्स, वेरिएबल कॉस्ट, वो टाइप के भी क्वेश्चंस आपके बुक्स में दिए, छोटे छोटे पार्ट्स है इस चैप्टर से रिलेटेड। तो जो भी इनकम है, कंट्रीब्यूशन का वॉल्यूम का रेशियो कितना है, ये परसेंटेज है, वो परसेंटेज है, वो सारी चीज़ें इस चैप्टर में है। तो ज़्यादा डिफिकल्ट चैप्टर नहीं है। आर ओ आई वगैरह पढ़ के जाना और चार पांच क्वेश्चन जो आपके पास अवेलेबल रहेंगे वो एक ओवरऑल देख के जाना, ताकि वो अगर इसमें से कुछ पेपर में आ जाता है तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। ठीक है, नेट जो प्रॉफिट कैलकुलेट करना है हमको, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का रेशियो कैलकुलेट करके कभी कभी इवैल्यूएट भी करना पड़ता है, तो वो एक बार देख के जाइए। रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग में ये आर ओ आई का जो बेसिक पार्ट है that is most important for us to solve in the examination. ठीक है, अगला जो चैप्टर है हमारे लिए, बहुत लोग मुझे कमेंट कर रहे थे about this chapter and that is called transfer pricing. ठीक है, एक्चुअली बुक में ये चैप्टर अगर हम मेजर चैप्टर इसका देखें तो that is called strategic strategic cost management, और उसमें हमारा एक चैप्टर है ट्रांसफर प्राइसिंग। ठीक है, ट्रांसफर प्राइसिंग बेसिकली अगर हम इसके ओवरऑल पॉइंट्स में जाए, वैसे तो थियोरी बहुत सारा है, लेकिन ट्रांसफर प्राइसिंग में ओवरऑल हमको किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो अगर आप कोई भी क्वेश्चंस देखो तो आपको सबसे इम्पॉर्टेंट इसमें आपको ना ट्रांसफर प्राइस कैलकुलेट करने के लिए आता है पेपर में। ठीक है, ट्रांसफर प्राइसिंग से जो क्वेश्चंस आपको पढ़ने हैं, जैसे कि अगर हमारे पास हमारे पास कंपनी के पास तीन डिविजन्स होंगे, एक्स है, वाई है, जेड है, ऐसा दिया जाता है। फिर उससे रिलेटेड आपको उसकी कैपेसिटी दी जाएगी, उसका कॉस्ट दिया जाएगा, उसके कुछ मटेरियल्स दिए जाएंगे, आ, कुछ उसके कंपनी के एनुअल जो फिक्स कॉस्ट होती है वो दिया जाएगा, और उसके बेसिस पे कंपनी का जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है वो दिया जाएगा, और उसके बेसिस पे आपको क्या करना है, उसके बेसिस पे आपको ट्रांसफ़र प्राइस जो है वो कैलकुलेट करना है और उसके बेसिस पे आपको रिकमेंडेशन भी देना है कि तीन ये जो भी कंपनी के डिविजन्स थे एक्स वाई जेड, उसमें से कौन सा डिवीजन कंपनी के लिए फेवरेबल होगा। ज़्यादा डिफिकल्ट चैप्टर नहीं है, ट्रांसफ़र प्राइसिंग यही होता है। बेसिकली हम लोग अगर इसके कैलकुलेशंस देखें, बुक्स में क्वेश्चन देखें तो आप इजीली इस क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे, लेकिन विदाउट देखे जाएंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा। इसलिए सारी चीज़ें एक बार ध्यान से देख के जाइए ट्रांसफ़र प्राइसिंग से रिलेटेड। यही ट्रांसफ़र प्राइसिंग के मेजर पार्ट्स है। जैसे कि अगर दो मट, दो हमारे पास मटेरियल्स है, उसके सेल्स दिए हैं, उसका वेरिएबल कॉस्ट दिया है, कंट्रीब्यूशन हम कैलकुलेट करेंगे, प्रॉफिट माइनस करेंगे तो हमको फिक्स कॉस्ट माइनस करेंगे तो हमको प्रॉफिट मिल जाएगा। तो इस तरीके के हैं। लेकिन ये जो चैप्टर है ना, इसमें आपके रिकमेंडेशंस मांगे जाते हैं। तो we need to recommend, recommendations हम हमारे मांगे जाएंगे, रिकमेंडेशंस पूछे जाएंगे कि ये तीन तीन डिविजन्स में से आप बताइए कौन सा हमारे लिए बेटर डिवीजन रहेगा, ये कौन सा इनमें से अच्छा डिवीजन रहेगा। तो उस बेसिस पे ट्रांसफ़र प्राइसिंग के जो है वो क्वेश्चंस जो है वो आपको पेपर में पूछे जा सकते हैं। तो ट्रांसफ़र प्राइसिंग के क्वेश्चंस ध्यान से देखिए, ध्यान से उसके रिलेटेड पॉइंट्स को पढ़ के जाइए, because इसमें सिर्फ आपको सम सॉल्व नहीं करना है, इसमें आपको अपने रिकमेंडेशंस भी देने हैं। तो रिकमेंडेशंस देने के लिए आपको सबसे पहले ट्रांसफ़र प्राइस सही कैलकुलेट करना आना चाहिए। कभी-कभी तो बहुत ही सिंपल ट्रांसफ़र प्राइस कैलकुलेशन होता है, वेरिएबल कॉस्ट में से फिक्स कॉस्ट माइनस होता है, प्रॉफिट पर यूनिट आ जाता है और प्रॉफिट पर यूनिट के बाद हमारा सीधा ट्रांसफ़र प्राइस भी आ जाता है। तो ये आपको ट्रांसफ़र प्राइस में पढ़ना है। मैंने एक ओवरऑल एक आपको क्लियर आइडिया दे दिया कि कैसे पढ़ना है। अभी बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि पढ़े क्या, what we have to read in this, तो क्या क्या चीज़ें आपको पढ़नी है, क्या क्या चीज़ों के ऊपर आपको फोकस करना है, because वरना तो आप सीधा ब्लैंक होके जाएंगे पेपर में, पढ़ के लास्ट मोमेंट में क्या क्या पढ़ना है वो आपको ध्यान से फोकस करना है। इसके बाद अगर हम देखें तो इसके बाद हमको एक पार्ट है जो स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट का ही है, which is called target costing. ठीक है, target costing basically target costing क्या है, हम पहले से ही प्रोडक्ट बनाने से पहले ही हम लोग उसका कॉस्ट डिसाइड करके रखते हैं कि ये प्रोडक्ट हमको इतने में बनाना है। जैसे कि नैनो कार आप सभी को पता होगा, नैनो कार जब बनाया टाटा ने जब नैनो कार बनाया तब नैनो कार बनाने से पहले ही उसने कॉस्ट डिसाइड किया था कि मुझे एक लाख के अंदर फोर व्हीलर बनाना है। तो दैट इज टारगेट COSTING. तो हमको टारगेट COSTING में सारे एलिमेंट्स को ध्यान रखना है और टारगेट COSTING में आपको क्वेश्चन प्रैक्टिकली भी इससे रिलेटेड जो पूछे जाएंगे वो आपको ध्यान रखना है, बिकॉज टारगेट COSTING में कुछ क्वेश्चंस जो है वो सीए लेवल के क्वेश्चंस आपके बुक में दिए होंगे, तो वो भी क्वेश्चंस आप थोड़े पढ़ के जाइए। ऐसा नहीं कि सीए लेवल के क्वेश्चन से तो डिफिकल्ट है, इट इज़ वेरी ईजी, लेकिन ट्रेडिशनल costing, टारगेट costing, ऐसे सारी पॉइंट्स है उसमें। सिंपल लॉजिक है, जितने भी आपके कॉस्ट एसोसिएटेड होंगे, जितने भी आपके एक्सपेंडिचर्स होंगे, जितने भी आपके ओवरहेड्स होंगे, वो सारी चीज़ों को हमको लेना है, पर यूनिट कैलकुलेट करना है और उसके बेसिस पे लेना है। तो ये ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, छोटा सा ही है। टारगेट costing और ट्रांसफर प्राइसिंग, ये दोनों के दोनों चैप्टर आपके स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट का चैप्टर है। उसके बाद एक चैप्टर आता है, बहुत ही सिंपल चैप्टर है, which is called as inflation accounting. तो चैप्टर का नाम क्या है? इन्फ्लेशन अकाउंटिंग। तो आप सभी को पता है इन्फ्लेशन जो है वो बढ़ते जाता है, कम होता है, बढ़ते जाता है, बढ़ते जाता है। तो इन्फ्लेशन जो है नॉर्मली ऐसा बोला जाता है कि इन्फ्लेशन थोड़ा कम हो गया, लेकिन नॉर्मली इन्फ्लेशन बढ़ते ही जाता है। तो इसमें आपको एक स्टेटमेंट बनाना पड़ता है, statement of net monetary result का। तो इसमें नेट मॉनिटरी रिजल्ट के स्टेटमेंट में आपको ओवरऑल प्राइसेस को हिस्टोरिकल अमाउंट और हिस्टोरिकल जो अमाउंट्स होते हैं उसके बेसिस पे हम लोग क्या करते हैं, प्राइस लेवल एडजस्ट कर देते हैं और परचेसिंग पावर या गेन जो होता है उसको कैलकुलेट करने का ट्राई करते हैं। तो इसमें आपको कैलकुलेट क्या करना है, इसमें आपको कैलकुलेट करना है net purchasing power gain, net purchasing power gain. एक एक स्टेटमेंट है इसके लिए, तो वो आप स्टेटमेंट को अगर ध्यान से देख के जाएंगे तो आपको ओवरऑल, मैंने स्टेशन लिख दिया, तो basically net purchasing power gain आपको कैलकुलेट करना है। तो basically net net purchasing power gain जब आप कैलकुलेट करेंगे तो there is simple statement which you can see. आपको असेट्स दिए रहेंगे, uh, एक जनवरी का दिया रहेगा, दिसंबर का दिया रहेगा, उसके बेसिस पे हम क्या करेंगे, हमको जो एडजस्टेड फैक्टर दिया जाता है क्वेश्चन में, जिसको हम कहते हैं जनरल प्राइस इंडेक्स नंबर। तो जनरल प्राइस इंडेक्स नंबर आपको दिया जाता है, उसी से हम कैलकुलेशन थोड़ा करते हैं और कैलकुलेशंस करने के बाद we will calculate that net purchasing power gain. तो इस तरीके के क्वेश्चंस पे आपको फोकस करते जाना है और अगर आप ये सारी चीज़ों को फोकस करेंगे तो आपको ये चैप्टर्स काफ़ी इजी जाएंगे। और नेक्स्ट जो पार्ट है, नेक्स्ट जो सेमेस्टर है, तो उसमें आपको काफ़ी सारे वीडियोस मैं प्रोवाइड करने ही वाला हूँ चैनल पे। तो अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाइए, वीडियो को लाइक करें, बिकॉज ऐसे ही last minute revision related videos आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे। Thank you very much, bye bye, wish you all the best for your paper. Thank you, bye bye, take care.